Hello everyone, सो आज का टॉपिक है SQUARE करना। कैसे नंबर्स का SQUARE करना, किसी का भी SQUARE करना। पहला जो हम बताएंगे वो ये है कि जो नंबर 5 से एंड हो रहा हो उसका SQUARE कैसे किया जाए सिर्फ एक स्टेप में, 2 सेकंड में आपका आंसर आएगा। उसके बाद बताएंगे कि किसी भी नंबर का SQUARE कैसे किया जाए। उसके बाद बताएंगे जो 50 के पास के जो नंबर होते हैं उनका SQUARE काफ़ी जल्दी कैसे किया जा सकता है। सो, इसी के साथ हम शुरू करते हैं। वीडियो एंड तक देखना, सारी चीज़ें तब समझ में आएंगी। सो, सबसे पहले देखते हैं कि जो नंबर 5 से एंड हो रहा हो उसको कैसे SQUARE किया जाता है। जैसे कोई एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, 35। अब हमें क्या करना है, इसका SQUARE। सो, सबसे पहले क्या करो, 5 का SQUARE लिख दो 25, और जो उससे पहले जो नंबर है 3, जैसे 3 है तो इससे एक बढ़ाकर 4, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन लिख दो 1 2। सो तुम्हारा आंसर आ चुका है 1225। एक और कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे 95 का हम लोगों को SQUARE करना है। सो 95 का SQUARE कैसे होगा, 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव और 9 इंटू उससे एक बड़ा नंबर 10, तो ये हो गया 90। सो आंसर आ गया 9025। हाँ, आपका आंसर आ चुका है। अब, अब हम कहें कि ये सिर्फ दो नम-, दो डिजिट वाले नंबरों में अप्लाई होगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। हम कोई एग्जाम्पल लेते हैं फिफ-, 155 का होल SQUARE। सो सेम चीज़ करनी है, 5 का SQUARE 25, 15 इंटू 16 कितना होता है 240। सो आंसर आ गया 24025। अब हम देखते हैं कि क्या ये डेसिमल्स में भी अप्लाई हो सकता है। हाँ बिल्कुल हो सकता है। डेसिमल्स क्या होते हैं, बस एक डेसिमल प्लेस होता है उसमें, तो बस आपको उसका ध्यान रखना है। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे 35 का ही हमने किया था, तो 3.5 का क्या होगा, 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव और 3 इंटू फोर ट्वेल्व। अब यहाँ पे एक प्लेस के बाद ये था डेसिमल, अब यहाँ पे SQUARE हो गया है तो कितने प्लेस के बाद डेसिमल होगा, 2 के बाद। तो हमारा आंसर आ चुका है 12.25। ऐसे ही एक और ले लेते हैं कोई एग्जाम्पल, जैसे 7.5 है, 7.5 का हमें SQUARE करना है। 7.5 का SQUARE कैसे होगा, 5 का SQUARE क्या हुआ 25, और 7 इंटू एट कितना होता है 56। सो आंसर आ गया, और पॉइंट रख देंगे यहाँ पे, यहाँ एक प्लेस के बाद था, यहाँ दो प्लेस के बाद 56.25। सो ये हो गई एक ट्रिक जिस, जिस नंबर के एंडिंग में 5 आता है। अब मैं कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूँ, वो आप लोग नीचे उनके आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। सो कुछ नंबर्स मैं दे देता हूँ, जैसे 65 का SQUARE, 8.5 का SQUARE, 145 का होल SQUARE और 55 का SQUARE. सो, इनके आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। ओके, सो अब ये तो हो गया कि जो नंबर के एंड में 5 आता है उसका कैसे निकालेंगे, बट हर नंबर के एंड में 5 तो आता नहीं है। सो, कोई ऐसी ट्रिक होनी चाहिए ना जो किसी भी नंबर पे अप्लाई हो जाए। सो, अब हम जो आपको ट्रिक बताएंगे वो ऐसी ही है जो किसी भी नंबर पे अप्लाई हो जाएगी। सो, अब कोई भी नंबर पे जो ट्रिक अप्लाई हो जाए वो बताते हैं कि हम जिससे किसी का भी SQUARE कर पाएँ। सो, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे हमने ले लिया 58 का SQUARE निकालना है हमें। सो सिंपल ट्रिक है, 8 का SQUARE 64, 5 का SQUARE 25 और इन तीनों का आपस में मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए। 5 इंटू एट फोर्टी इंटू टू एट्टी और 80 को यहाँ पे लिख दीजिए। अब इनका एडिशन कर दीजिए, जिस लाइन में लिखे हैं उसी लाइन में एडिशन कर दीजिए। 4 6 3 1 कैरी 3। तो आप चेक कर सकते हो कैलकुलेटर से या जो भी आपके पास है। 3 3 6 4 58 का SQUARE आ गया। तो ये सब में अप्लाई हो जाएगी, इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि 5 एंड में होना चाहिए या फिर कुछ एंड में होना चाहिए। सो हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। SQUARE करते हैं हम 27 का। सेम ट्रिक, 27, 7 का SQUARE 49, 2 का SQUARE 4। अब इन तीनों का आपस में मल्टीप्लिकेशन, 2 इंटू सेवन फोर्टीन, फोर्टीन इंटू टू ट्वेंटी एट। सो आपने यहाँ पे लिख लिया 28, यहाँ से एक छोड़ के लिखना है। तो आंसर क्या हुआ 9 2 7। सो आंसर आ गया 729। अब हम एक और कोई एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे अब अपने को निकालना है 82 का SQUARE। 82 का SQUARE, 2 का SQUARE 4। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि जब भी ऐसा कोई नंबर आए जिसका SQUARE एक डिजिट हो तो उसके पहले एक ज़ीरो लगा दें, क्योंकि हम दो के हिसाब से ये पोजीशंस देते हैं। यहाँ पे आपने लगा दिया 0 4 इसका SQUARE हो गया। 8 का SQUARE कितना हुआ 64। उसके बाद आप क्या करेंगे, इन तीनों का आपस में मल्टीप्लिकेशन, तो 8 इंटू टू सिक्सटीन, सिक्सटीन इंटू टू थर्टी टू। सो आंसर आ गया आपका इन दोनों का एडिशन 4 2 7 6, 6 7 2 4 इसका एडिशन हो गया।
अब आप कहेंगे कि अगर हमारा नंबर तीन डिजिट का हो तो ये कैसे अप्लाई होगा, वो भी मैं आपको करके बताता हूँ। तीन डिजिट वालों में आपको क्या करना है, जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं 142 का। तो अब टू का SQUARE आपको पता ही है कैसे लिखना है, ज़ीरो फोर। अब यहाँ पे आप लिखेंगे 14 का SQUARE, 14 का SQUARE कितना होता है 196। अब ये तो आ गया आपके पास। अब आपको मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन इन दोनों का करना है, 14 इंटू टू इंटू SQUARE. तो ये कितना हुआ 14 इंटू टू इंटू टू, सो ये कितना बनेगा 56। अब आपको 56 एक छोड़ के यहाँ पे लिख देना है। तो यहाँ आंसर क्या आ गया 4 6 1 1 कैरी 2 0। तो आपका आंसर हो गया 20164। आपको लग रहा हो कि ये थोड़ा टफ है, ऐसा कुछ नहीं है, आपको पता है, ये तो मैं आपको बस लिख के दिखा रहा हूँ, बट आप ये तो माइंड में कर ही लोगे और डायरेक्टली इसके नीचे यहाँ पे लिख के दोनों को ऐड कर दीजिएगा। सो ये हो गई ट्रिक किसी भी नंबर का SQUARE निकालने के लिए। ये ट्रिक काफ़ी अच्छी है और आप इसको यूज़ कर सकते हो, काफ़ी हैंडी रहेगी एग्जाम्स में। सो, मैं आपको कुछ नंबर्स दे देता हूँ जिनके आंसर आप नीचे लिखिएगा फिर उसके बाद। सो, मैं कुछ नंबर देता हूँ, होंगे 44 का SQUARE, 87 का SQUARE और 92 का SQUARE। तो इन तीनों के आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, यही तरीका यूज़ करके सॉल्व करिएगा। ये तो हो गया, आप इससे किसी भी नंबर का SQUARE निकाल सकते हैं, लेकिन एक स्पेशल तरीका भी है जो उन नंबर्स के लिए यूज़ होता है जो 50 के पास हैं, 50 के आसपास वाले नंबर, जैसे हो गया 47, 46, 53, 54, मतलब 40 से लेके 60 तक आप इन्हें आराम से यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी तेज़ कैलकुलेशन हो जाएगी इससे। तो वो मैं अब आपको बताता हूँ। सो, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, 46 का होल SQUARE हमें निकालना है। तो हम सबसे पहले ये देखेंगे कि ये नंबर 50 से कितना कम है, तो 4 का डिफरेंस है, तो यहाँ 4 का SQUARE लिख दिया 16। उसके बाद आपको एक नंबर याद कर लेना है 25। ये 25 नंबर याद रखिए जब भी 50 के आसपास का नंबर आए और उसका SQUARE निकालना हो। अब जितना ये इसमें से कम है, 50 में से कितना कम है ये 4, तो 4 इसमें से माइनस कर दीजिए, तो आ गया 21 और आपका आंसर हो गया 2116। इजी। अब एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं ऐसे ही, लाइक अब हम निकालते हैं 44 का होल SQUARE। 44 में क्या, सबसे पहले वो देखेंगे कि कितना कम है, कितना कम है ये 44, 6, तो 6 का SQUARE 36, और ये कितना कम है 6, तो 25 में से 6 माइनस करेंगे कितना बचता है 19, और वो डायरेक्ट हम यहाँ पे लिख देंगे और ये आंसर हमारा आ चुका है।
सो, सीधा है, आपको बस एक 25 याद रखना है, 25 में से उतना हटा देना है जितना ये नंबर कम है 50 से, और यहाँ पे उसी का SQUARE लिख देना है। सिंपल। अब एक ये तो हो गए जो 50 से नीचे थे जो नंबर। अब एक काम करते हैं, जो 50 से ऊपर नंबर है कोई, उसको ले लेते हैं, उसमें क्या एग्जैक्टली करना होता है। आ, मैं एक नंबर लेता हूँ 52 का होल SQUARE हमें निकालना है। अब इसमें हमें ये देखना है कि 50 से कितना डिफरेंस है, जैसे उसमें देखा था, तो यहाँ पे डिफरेंस कितना है 2 का, तो 2 का SQUARE हमने लिख दिया 4। मैंने आपको बताया था 4 अकेला नहीं लिखना है, 0 भी साथ में लगाना है। फिर ये 50 से कितना ज़्यादा है 2, यहाँ पे हमने 25 में से माइनस किया था 4, यहाँ पे हम 2 ऐड करेंगे, तो 25 प्लस 2 कितना हो गया 2704। तो ये सेम तरीका है, आप चाहो तो एक और एग्जाम्पल ले लो, जैसे हम ले लेते हैं 54 का, 54 का हमें SQUARE निकालना है, तो 4 का SQUARE कितना हुआ 16, क्योंकि 50 से डिफरेंस कितना है 4 का 16, और 25 में हमें कितना ऐड करना है 4, तो ये कितना बना 29। सो आंसर आ गया आपका 2916। तो ये हो गया एक तरीका उन नंबर्स का SQUARE निकालने का जो कि 50 के पास है। अब मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस दे देता हूँ, वो आप लोग आंसर करके कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। 47 का SQUARE इस तरीके से निकालिएगा, उसके बाद 58 का SQUARE और आप निकालिएगा 43 का SQUARE। तो ये तीन के आंसर आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। सो ये थे तीन तरीके स्क्वायर्स निकालने के, और काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे और काफ़ी हैंडी रहेंगे एग्जाम्स के टाइम में आपके लिए। और ऐसे ही और ज़्यादा videos बनाऊंगा अभी मैं। आगे जो मैं अगली वीडियो बनाने वाला हूँ इसके, वो है कि किसी भी नंबर्स का मल्टीप्ली-, मल्टीप्लिकेशन कैसे किया जाए। सो वो वीडियो आप देखिएगा। अभी फ-, ये फर्स्ट वीडियो है, एंड उसके बाद आप लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और सही लगे तो शेयर कर दीजिएगा। Okay, bye.